आज हम Besan ke Pede बनाने जा रहे हैं। ये पेड़े काफ़ी सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं, एकदम मुंह में घुल जाते हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि इसे कोई भी बना सकता है। विद इन 15 मिनट से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले ब्लेंडिंग जार लेंगे और उसमें 1 कप दूध डालेंगे। कोई भी कप ले लीजिए, उससे सारी चीज़ें मेजर करनी है हमें। तो 1 कप हमने यहाँ पर दूध लिया है। अब इसमें हम मिक्स करेंगे आधा कप Desiccated Coconut यानी नारियल का बुरादा। जितना हमने दूध लिया उसका आधा हमने नारियल का बुरादा लिया है। अच्छे से हम इसे ब्लेंड कर देंगे। जैसे ये ब्लेंड हो जाएगा हम इसे साइड में रख देंगे। अब लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे 4 चम्मच घी। घी 4 चम्मच से ज़्यादा नहीं डालना है। इस 4 चम्मच घी में ही बहुत सारे पेड़े बन जाएंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा हम इसमें 1 कप बेसन डालेंगे। जिस कप के नाप के हिसाब से हमने दूध लिया था उसी कप के हिसाब से हमने 1 कप बेसन लिया है। अब एकदम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें बेसन को अच्छे से भूनना है। बेसन को हमें ब्राउन नहीं करना है, कलर उसका यही रहना चाहिए, ब्राउन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसलिए एकदम लो फ्लेम पर अच्छे से इसे हम भूनते रहेंगे। बेसन को हमने छान कर लिया है, याद रखिएगा, तो आप भी छान कर लीजिएगा। धीरे-धीरे करके आपको लगेगा कि ये काफ़ी ड्राई हो गया है, लेकिन 7 से 8 मिनट के अंदर आपको इसकी ऐसे एकदम लिक्विड कंसिस्टेंसी नज़र आएगी, यानी कि जो घी है वो रिलीज़ हो जाएगा। उस टाइम पर हम इसमें आधा कप पिसी हुई चीनी डालेंगे। चम्मच से देखिए तो 6 से 7 चम्मच पिसी हुई चीनी है। अब चीनी को बेसन के साथ में हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इन्हें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ मिक्स ही करना है। जैसे ही चीनी और बेसन मिक्स हो जाएगा हम इसमें दूध और कोकोनट का मिक्सचर डाल देंगे। इसे डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे तब तक जब तक कि बेसन एकदम गाढ़ा नहीं हो जाता और जो दूध है वो एकदम सूख नहीं जाता। ये पूरा प्रोसेस हमें लो फ्लेम पर ही करना है। ये पूरी मिठाई 15 मिनट के अंदर बन जाती है और बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। शुरुआत में आपको ये स्टिकी लगेगा, लेकिन उसके बाद ये देखिए एकदम ऐसे डो जैसा ये बनकर तैयार हो जाएगा। हम इसका थोड़ा सा पोर्शन उठाकर देखेंगे संभलते हुए, क्योंकि ये गर्म है। अगर ये आपके हाथ में चिपक नहीं रहा है और इस तरीके से ऐसे बॉल बन रही है, that means हमारा जो मिक्सचर है पेड़े का वो बनकर तैयार है। इसे बाहर निकाल देंगे, बोल में हल्का सा ठंडा करेंगे ताकि हम इसे छू सकें। इलायची डाली है मैंने 1 चम्मच कूट के, आप चाहें तो इलायची की जगह केसर भी डाल सकते हैं और चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। मिक्स किया हमने इलायची को। अब थोड़ा सा पोर्शन इस मिक्सचर का अपने हाथों में लेकर इसकी एक बॉल जैसी बना लेंगे, जैसे लड्डू बनाते हैं हम, बिल्कुल वैसी ही लड्डू बना लेंगे इसका। उसके बाद इसे दूसरे हाथ में लेकर इस तरीके से रोल करेंगे, जैसे सिलेंड्रिकल शेप होता है वैसा हम इसको एक शेप दे देंगे। और उसके बाद इस तरीके से ऐसे ऐसे सीधा रखकर ऐसे प्रेस कर देंगे। बहुत ही हल्के से हमें इसे प्रेस करना है और एक पेड़े का शेप दे देना है।
तो देखिए पेड़ा बनकर तैयार है। इसी तरीके से हमने सारे पेड़े तैयार किए हैं। मैंने इसे गार्निश किया है सिल्वर वर्क से और साथ ही थोड़ा सा पिस्ता मैंने ऊपर से रखा है ताकि ये और भी अच्छा दिखे। आप सिर्फ पिस्ता से, नारियल के बुरादे से या किसी और चीज़ से भी गार्निश कर सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके।